हमारे साथ पंजाब से कांग्रेस के विधायक कुलबीर जीरा साहब हैं, जो कल जब सिंघु बॉर्डर गए थे तो काफी धक्का मुक्की हुई, लोगों ने प्रोटेस्ट किया। जीरा जी, आपसे जानना चाहता हूँ हुआ क्या था, नौबत यहाँ तक आ गई कि पगड़ी तक उछाली गई?
सबसे पहले तो मैं ये बात बताना चाहता हूँ कि हम सिंघु बॉर्डर नहीं गए थे, हम गुरु तेग बहादुर मेमोरियल जहाँ से हमें इनविटेशन आया था, क्योंकि आपको याद होगा कि कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब में सतारह तारीख को एक मीटिंग हुई थी जिसमें बाबा गोपाल दास जी, गुरनाम सिंह चढूनी जी, उन्होंने वहाँ पर एक किया था कि बीजेपी को छोड़ के सारी पार्टियां के जो एमपी एमएलए हैं वो एक जन सदन जो है तेईस और चौबीस को जो है जो उन्होंने वेन्यू सेलेक्ट किया था वो था गुरु तेग बहादुर मेमोरियल, कि वहाँ पर जो है कि जन सदन जहाँ पर एमएलए और एमपी जाएंगे और जो कि किसानों की हमायत करेंगे, ये प्रोग्राम था वहाँ पर। और हमें इनविटेशन आई, हम तेईस को नहीं गए। उसके बाद चौबीस को फिर फ़ोन कॉल आई कि आपने आज ज़रूर आना है, आपका टाइम है, आपने जो है कि वहाँ पर बोलना है किसानों के लिए, क्योंकि हमें तो पचास दिन हो गए कि हम यहाँ पर जंतर मंतर पे धरना लगा के बैठे थे और उनके इनविटेशन से हम वहाँ पर गए हैं। और वहाँ पर जाके हम तो पहले भी किसानी की बात कर रहे थे, कल भी किसानी की बात ही करनी थी। और कल सबसे बड़ी बात ये करने वाली थी कि उनतीस तारीख को जो सेशन है पार्लियामेंट का वो शुरू होने जा रहा है और वहाँ पर हम जो है कि अगर आपके कोई किसानों के या उनके कोई सुझाव हैं कि जो पार्लियामेंट के में बात रखी जाए तो वो सुझाव भी लेने गए थे।
फिर ये हुआ क्या कि नौबत यहाँ तक आ गई जो हमने तस्वीरें देखी, कौन लोग थे, क्या विरोध किया गया आप लोगों को?
वहाँ पर कुछ एजेंसियों के लोग थे जिन्होंने इस बात का विरोध किया और हमें वहाँ से अगर बचाया तो उन लोगों ने बचाया जो किसान थे, जो पगड़ी वाले थे, जो गुरु के सिख थे, जो जिसको हम केसाधारी सिख बोलते हैं, उन्होंने बचाया। और मेरी पगड़ी भी जिन्होंने उतारी, उनके कटिंग थी ना, उनके दाढ़ी थी ना, उनके सिर पे बाल थे, वो कटिंग वाले वो एजेंसियों के आदमी थे। और अब धीरे धीरे पता चल रहा है कि वो जो गुरु तेग बहादुर मेमोरियल है वो एक तरह का आम आदमी का अड्डा है, वहाँ पर आम आदमी का लंगर लगा हुआ है। और ये जो सारा कुछ हुआ है, ये वहाँ, वहाँ पर जो हमें लोग फोटोआ सेलेक्ट कर करके भेज रहे हैं कि आपके साथ जिन लोगों ने ये सारा कुछ किया, उसमें से एक लड़का जंग शेर सिंह है, सानो बलवीर सिंह, जो पट्टी का प्रेसिडेंट है आम आदमी पार्टी का, वो भी इस, उन लोगों का भी इसमें हाथ है पूरे का पूरा। ये लोग संघर्ष को खराब करना चाहते, ये लोग जो छब्बीस तारीख वाली जो किसानों की ट्रैक्टर परेड है, ये उसको, उस आंदोलन को सारे को खराब करना चाह रहे हैं। एक मैसेज किसानों के खिलाफ देना चाहते हैं, किसानों को बदनाम करना चाहते हैं। और मेरी पगड़ी उतार के, बिट्टू जी की पगड़ी उतार के इन्होंने सिख कौम का जो है नाम है वो भी बदनाम किया।
आपने आईएस, आ, आपने एजेंसी कहा, या एजेंसी किसकी तरफ इशारा?
ये वो एजेंसियां हैं जिन्होंने ये बोला है कि आप राष्ट्रीय झंडा उतारो, अगर ये झंडा लगाओगे तो वो झंडे से हम आपको दो करोड़ देंगे। इससे पहले चल रहा है। और आप एक बात देखो कि इससे पहले
आपका, आपका इशारा क्या खालिस्तानियों की तरफ है?
मैं कहता हूं कि कोई भी एजेंसी हो सकती। आप देखो कि रोज रोज एक चीज देखने को मिल रही है कि रोज वहां पर किसान जथेबंदियां जब ये बात बोल रहे हैं कि यहाँ पर झंडा जो है वो सिर्फ जहाँ नेशनल फ्लैग हो, जहाँ उस पर वहां पर किसानी झंडा हो, और झंडा नहीं कोई होना चाहिए।
फिर से मैं पूछ रहा हूँ क्योंकि कल ये बात आई थी कि आप लोगों की तरफ से शायद ऐसा कहा गया था कि वहाँ खालिस्तानी थे, खालिस्तानी समर्थक थे जिन लोगों ने आपके साथ दुर्व्यवहार किया। आप स्पष्ट बताइए।
ये तो पुलिस जांच करेगी, पर उन झंडों पर जो लिखा था वो ये लिखा था कि राज करेगा खालसा, क्योंकि जो हमारा देश का जो सिख कौम का सिंबल है खंडा, वो वो ही आदमी पकड़ सकता है जो सिख है, जो सरदार है, ठीक है। वहां पर जिन लोगों ने पकड़े थे वो सारे लोग कटिंग वाले थे, और वहां से अब पता चल रहा है कि वो झंडा जो है वो सिंघू पे तो है ही नहीं, वो झंडा सिर्फ वहां पर मेमोरियल पे था। और मेरे को लगता है कि आम आदमी पार्टी की और वो एजेंसियां जो है मिली हुई हैं, जो
आम आदमी पार्टी पर आप बड़ा आरोप लगा रहे हैं कि वो एजेंसी को खालिस्तानियों के साथ मिलकर कैसा किया।
बिल्कुल बिल्कुल वो उनके साथ एजेंसियों के साथ मिले हुए हैं, और क्योंकि वहां पर उनका लंगर लगा था, उनके आदमियों ने जो है कि ये सारा कुछ करवाया। और लोग हमें, क्योंकि हमें तो हम तो जानते नहीं थे कि वहां कौन है कौन नहीं, लोग ही हमें भेज रहे हैं कि ये देखिए जी, इनको जो है कि 20 दिन पहले पट्टी कंस्टिट्यूंसी के इनको प्रेसिडेंट बनाया गया है, ये आम आदमी पार्टी का प्रेसिडेंट है।
अच्छा, बस एक, एक आखिरी सवाल का जवाब दे। आप आरोप लगा रहे हैं आम आदमी पार्टी और एजेंसीज खालिस्तानियों पर। आ, मेरा ये कहना है कि भाई वहां पर किसानों का भी तो कहना था ना कि पॉलिटिकल पार्टीज इंटरफेयर ना करें। हो सकता है कि किसानों ने आपका विरोध किया हो। आप आ,
किसानों ने हमें बचाया, और जब हम गए तब किसानों ने बिट्टू जी के साथ सेल्फियां ली, फोटो खिंचवाई, और जिन, जिसके हाथ में किसानी का झंडा था वो हमें गाड़ी में पहचाने तक का काम उन लोगों ने किया, हमको बचाने का काम उन लोगों ने किया। किसान कभी ऐसा काम नहीं कर सकता। ऐसा काम तो तब करे ना अगर हम कोई जाके वहां पर राजनीति कर रहे हों, क्योंकि वहां पर सिर्फ एमपी और एमएलए का प्रोग्राम था। हम तो 50 दिन से जहां पर बैठे हैं, लोग देख रहे हैं कि चाहे जसबीर सिंह डिम्पा जी हैं, चाहे औजला जी हैं, चाहे बिट्टू जी हैं, चाहे हमारे लक्की जी और भिंडर जी हैं, हम पांचों आदमी यहां पर बैठे हुए हैं। और इसी बात को लेके कि किसानी के जो ये काला कानून है इसको रद्द करवाना है, वो किसान नहीं थे, वो आम आदमी पार्टी और कुछ एजेंसियों के आदमी थे जो इस आंदोलन को खराब करना चाहते हैं।
हमसे बात करने के लिए जीरा साहब जो कि गए थे कल रवनीत सिंह बिट्टू साहब के साथ और बड़ा आरोप लगा रहे हैं कि एजेंसियों का काम था, झंडों पे खालिस्तानी नारे लिखे थे और आम आदमी पार्टी पर भी बड़ा आरोप है कि आम आदमी पार्टी और इन एजेंसीज ने मिलकर के इन कांग्रेस सांसद और विधायकों का कल विरोध किया। कैमरामैन अजीत चाको के साथ आशीष कुमार सिंह, ABP News, दिल्ली।
ABP News आपको रखे आगे।